हिमालिया क्विस्टा प्रो है सुपीरिय प्रोटीन वे ते हल्दी वे तो फिल्स शिवराद सरकार आपकारी नीथी को लेकर काम कर रही है इसी बीच शराब प्रेमियों के लिए एक अच्छी खबर आई है आपकारी विभाग अब शराब लाइसेंस को लेकर विचार कर रही है उनके मताबिक अब 500 रुपए में शराब लाइसेंस लेकर घर पर ही दोस्तों के साथ शराब पार्टी का मजा लिया जा सकेगा सरकार की इस पॉलिसी की नेता प्रतिपक्ष गोविंद सिंग ने निंदा की है उनका कहना है कि सरकार युवाओं को नशे में धकेलना चाहती है मताबिक प्रतिपक्ष की बाज़ापा सरकार के मुखिया से माननी सिंग्राज सिंगी ने नीती सराब पिने के लिए फुलिश फूट दे रखी है दरसल आपकारी विभाग तीन तरह के लाइसंस देने का विचार कर रही है जिसमें शादी, जन दिन और अनिवर्सरी शामिल है इसके लिए एक विशेश तरह का आठ कॉलम का फॉर्म है जिसे भरने के बाद आपको शराप का लाइसंस आसानी से मिल जाएगा और आपकी पार्टी में किसी भी प्रकार का कोई मजा खराब नहीं होगा पार्टी और आसान होगी आपकारे विभाग ने लाइसंस को अलग-अलग कैटेगरी में बाट दिया है यानि घर के लिए 500 रुपए, मैरिज गार्डन और हॉल के लिए 5000 रुपए तो वहीं रेस्तरा के लिए 10,000 में लाइसंस मिलेगा हाला कि पार्टी के लिए ये लाइसंस महस एक दिन के लिए ही मिलेगा वहीं शिवरात सरकार रेविन्यू बढ़ाने के लिए शराब पर लगाये जाने वाले टैक्स को भी बढ़ाने पर विचार कर रही है जानकारी के अनुसार नई शराबनीती 2023-2024 में शराब पर लगने वाली वेट को 10% से बढ़ा कर 20% किया जा सकता है ऐसा करने से सरकार के पास अतिरक्त आमदनी हो पाएगी भोपाल से इजहार हसन खान की रिपोर्ट, MP तक झाल